दोस्तों, अगर आपके पास है Vivo T3 Pro 5G mobile और आप इस मोबाइल में ऐप पर fingerprint lock लगाना चाहते हैं, किसी भी एप्लीकेशन पर आप जो है fingerprint lock लगा सकते हैं। तो लगाने के लिए फ्रेंड्स आपको जो है अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना होगा। मोबाइल की सेटिंग ओपन होने के बाद अब यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर सिक्योरिटी का ऑप्शन आएगा। सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे, प्राइवेसी ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक प्राइवेसी पासवर्ड बनाना होगा। तो जो भी आप प्राइवेसी पासवर्ड डालना चाहते हैं वो दोस्तों पास प्राइवेसी पासवर्ड यहाँ पर आप डालेंगे इस तरह से। उसके बाद दोबारा से री एंटर आपको वही प्राइवेसी पासवर्ड करना है। उसके बाद सेट सिक्योरिटी क्वेश्चन में आप कुछ भी यहाँ पर एक वर्ड आप डाल के जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ ऐड लेटर का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऊपर की तरफ दोस्तों देखिए ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। और इस, उसके बाद यहाँ पर अब आपको करना क्या होगा, सभी ऐप आएंगी जितनी भी ऐप आपके मोबाइल में है, तो जिस ऐप पर आपको इन डिस्प्ले fingerprint lock लगाना है तो वो जो है एप्लीकेशन सेलेक्ट करेंगे। तो मैं एग्जांपल के लिए फेसबुक में लॉक लगाऊंगा, ये रहा फेसबुक, उसके सामने टिक है, टिक ऑन मैंने कर दिया। और भी एप्लीकेशन पे अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। उसके बाद आपको बैक आ जाना है, एक बार और बैक आ जाएंगे। उसके बाद fingerprint का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। जो भी आपके मोबाइल का स्क्रीन लॉक है स्क्रीन लॉक आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद प्राइवेसी ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन जो दिख रहा है इस टिक को आपको ऑन करना है और यहाँ पर प्राइवेसी पासवर्ड जो आपने बनाया है वो एक बार यहाँ पर कंफर्म करेंगे, बस आपका काम हो चुका है। चलिए बैक करके दिखा देता हूँ। बैक किया, फेसबुक में लगाया था, फेसबुक पर मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर देखिए fingerprint मांग रहा है, जैसे ही मैं फिंगर टच करूंगा तुरंत फेसबुक ओपन हो जाता है।